हेलो गाइस वेलकाम बैक टो दे लास्ट पार्ट आप दे वीडियो तो इस बहुत टाइम के बाद इस वीडियो को लास्ट लाड़ी हूं क्योंकि बीच में बहुत सारी टॉपिक पे मुझे ड्रॉइंग करना बहुत ही ज़रूरी था उसले में उस दो वीडियो को डाला और इस वीडियो को आने में बहुत देर हुआ और इस वीडियो में मैं आपको लिखाँ कि छोटे-छोटे डिटेलिंग कामें उसको अंकि सबसे करेंगे तो एड़ फस्ट मैंने शैडो और जो डार्क एडिया है पेर के असपास उसको कर लिया ब्रांट शायना के इस्तमाल करक पहारी रीष्टर के साइड़ आप की अप देखेंगी कि एक रेलिंग होती है और है पेर के बनी बहुत मोटा मोटा पेर और अब मैं उसके उपर हाइलाइट करूंग में इस पेर का जो डेलिंग है इसको पहले में पूरा ड़ार्क रांट शाइना के समल करके इसको एप्ल कि दिखने के लिए जो हमारी डोट पे लगे रहते ही ओलो या वाइट तो यह पर आपको प्रोस्पेक्टिव बहुत अच्छे फॉलो करना चाहिए और में लाइन भी ड्रॉ कर लिया और आप मैं दिखा रही हूं कि पेड के उपा थोड़ा पत्य गिरी हुई है क्यूंकि पत आप शाइन के ऊपर थोड़ा हलकी करके पेल लगा रही हूं थोड़ा थोड़ा घ्रस इससे के वागा जो सामने का जो एडिया है पुफका नहीं लगेगी बहुत ही संदर लगेगी आप जो तो कुछ और भी बना सकतो थोड़ा फूल बगरा भी दे सकतो कुछ और भी कलर क इस्तमाल कर सकते हो इससे और भी अच्छा हो जाएगी ऐलेट लगेगे क्यों पर शुपर से मास्किंग बढारीऊब तो मास्किंग भढाने चाहिए आप को हमेशा धियान राखना है कि जो मास्किंग टेप का टान है और आपका आपका कैनवास से बहार होना जाहिए आधर एक दम लास में जो पेंटिंग मुझे लगा बहुत ही अच्छा पूरा का एक एडवेंटर्स पहारी लागा का एडवेंटर्स तो अलगी लेवल का होते हैं मुझे पहार बहुत पसंद है और इसी टाइप के वीडियो अगर आपको चाहिए तो मुझे जरूर बतना और चैनल सब्सक्राइब करते हैं मिलते हैं इस नहीं वीडियो पर जल्दी थैंको समच और वाचिंग